हर जगह यही छाया हुआ है budget budget budget, जो हमारा Union Budget, जो आपका फाइनेंस budget आया है 2021 और 22 फाइनेंशियल ईयर के लिए, ये वीडियो इसी के ऊपर है। हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं आपका दोस्त मुकुल और आपसे बोलूँगा जय जवान जय किसान। जी, आज का जो वीडियो है वो एक तरह से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी है। हर जगह यही छाया हुआ है budget budget budget, जो हमारा Union Budget, जो आपका फाइनेंस budget आया है 2021 और 22 फाइनेंशियल ईयर के लिए, ये वीडियो इसी के ऊपर है। और मैं इस वीडियो के स्टार्टिंग में डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ कि देखो, मुझे पता है कि बहुत सारे हमारे भाई ऐसे होंगे जिनको इस चीज़ को लेके बहुत अच्छी नॉलेज होगी, लेकिन मेरे जैसे भी बहुत सारे ऐसे भाई बहन होंगे जिनको budget की जो डीप में जाके चीज़ें होती है ना, वो इतनी नहीं समझ में आती है। लेकिन तब भी करंट अफेयर है, आपको जानना ज़रूरी है। इस वीडियो में मैंने Laymen लैंग्वेज में कुछ चीज़ें ऊपरी तौर पे मोटी-मोटी आपको बताई हैं। होप ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा और एटलीस्ट ये वीडियो आपको इतना हेल्प कर पाएगा ज़रूर से कि आपको ये पता हो कि budget है क्या। कल को आपसे अगर किसी ने पूछ दिया कि budget में हुआ क्या, आप ब्लैंक नहीं रहोगे, आप उनको बता पाओगे कि हाँ इस budget में ये ये हुआ है। तो उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको अच्छी लगे। जैसा भी सजेशन होगा दोस्तों मेरे को कमेंट जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं budget. आज की तारीख है 1 फरवरी 2021। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट दो मायनों में। पहले तो इंतजार करता रहा इंसान 2021 आए, 2021 आए, और देखो 20 खत्म हुआ, 21 आ गया, एक महीना खत्म भी हो गया। दूसरा, कोरोना के बाद ये पहला budget आया। अब इसको लेके बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी लोगों के अंदर कि ये budget क्या होगा, अच्छा होगा, बुरा होगा, सरकार क्या मिडिल क्लास को कुछ रियायत देगी, या फार्मर्स का लेके जो एगिटेशन चल रहा है, जो इतना बवाल चल रहा है, उसको लेके क्या होगा। तो इस वीडियो में यही चीज़ें हम समझाने की कोशिश करेंगे। सिलसिलेवार तरीके से आते हैं, ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे, हम कोशिश करेंगे हेडलाइन हेडलाइन के थ्रू आपको समझाएं बातों को। पहली चीज़ तो कई सारी चीज़ों में कस्टम ड्यूटी बढ़ाई गई है सरकार ने, यानी कि चीज़ें कुछ महंगी होने वाली हैं। आपका कॉटन जो है 10% बढ़ गया उसके अंदर, स्टील जो है उसमें 7% बढ़ गया, सोना चांदी में कम भी किया इन्होंने, वो हो गया 12.5% कम कर दिया है इन्होंने। इसके बाद सरकार ने एक बड़ी अच्छी सी चीज़ मार्केट की, उन्होंने बोला कि हम आत्मनिर्भर भारत को बढ़ाना चाहते हैं। तो इन्होंने क्या किया आत्मनिर्भर भारत बढ़ाने के लिए, इन्होंने बोल दिया कि जितने भी विदेशी मोबाइल फ़ोन और चार्जर्स होते हैं उनके ऊपर ड्यूटी बढ़ा दी और वो हो गए महंगे। अरे भाई साहब, मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ, इंडिया के खुद के कितने ऐसी कंपनीज हैं जो मोबाइल और चार्जर बना रही हैं? खैर चलो, सरकार आत्मनिर्भर भारत को आगे बढ़ावा देना चाहती है, मेक इन इंडिया को, तो ये अच्छी चीज़ है। डिफेंस को लेकर राजनाथ सिंह जी की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उन्होंने बोला कि डिफेंस के लिए इस बार budget बढ़ाया गया है, जिसको लेकर वो डिटेल ब्रीफिंग करेंगे बाद में। हमारे जो परिवहन मिनिस्टर हैं नितिन गडकरी जी, उनके लिए भी इस बजट में बहुत सारी अलग से चीज़ें रखी गई हैं, वो भी अपने डिपार्टमेंट के साथ इसकी डिटेल ब्रीफिंग करने जा रहे हैं। इसके अलावा जो हमारे टैक्स स्लैब है, जिसका इंतजार सबसे ज़्यादा करता है एक इंसान, बजट के अंदर इस बार के टैक्स स्लैब में कोई भी चेंज नहीं आया है। Same as it was last year, कोई भी चेंज नहीं लाए इस बार के बजट में। लेकिन एक चीज लाए कि जो 75 या उससे ज़्यादा उम्र के लोग हैं उनको टैक्स देने की ज़रूरत नहीं होगी अगर उनकी सोर्स ऑफ इनकम सिर्फ एक है। अगर वो लोग सिर्फ पेंशन पा रहे हैं तो उनको टैक्स देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसके अलावा इन्होंने इस बार ऑटो फिल का एक सिस्टम लाया है, मतलब कि उसमें यह किया इन्होंने कि जो आपको टैक्स का फॉर्म बहुत ज़्यादा भरना होता था उसको आसान करने के लिए सरकार इस बार ऑटो फिल ला रही है कि आप अपने आप करते जाओगे, वो कई सारे जो उसमें डॉक्यूमेंट में सवाल पूछता है वो अपने आप ऑटो फिल हो जाएगा। ये चीज़ें हैं। इसके अलावा उज्ज्वला योजना जो है, जो सबसे एक तरह से इनकी सबसे सक्सेसफुल योजनाओं में से एक है, उसमें इन्होंने कहा है कि एक हज़ार हम अपने लाभार्थियों को और बढ़ाएंगे, ए, एक करोड़ लाभार्थियों को और बढ़ाने की इन्होंने बात की है। इसके अलावा कोरोना वैक्सीन के लिए एक अलग से बजट इन्होंने पास किया है, जिसको उम्मीद लगाई है पैंतीस हजार करोड़, पैंतीस हजार करोड़ अलग से अलॉट किए गए हैं कोरोना वैक्सीन के लिए। मतलब कि भारत चाहता है कोरोना मुक्त होना और बहुत तेजी से हो भी रहा है, इसका असर आप लोग देख रहे हैं। खैर अब इसको लेकर अलग बात है कि वैक्सीन कितनी सक्सेसफुल है, ये एक अलग विषय है डिस्कस करने का। आफ्टर दिस इन्होंने स्वास्थ्य मंत्रालय के लिए चौंसठ हजार करोड़ का बजट पास किया है, एक अच्छा खासा अमाउंट है और ये एक अच्छी चीज़ है कि इन्होंने चौंसठ हजार करोड़ स्वास्थ्य मंत्रालय के लिए आवंटित किए गए हैं। इंश्योरेंस सेक्टर में इन्होंने क्या बोला, इन्होंने बोला कि एफडीआई जो इंश्योरेंस सेक्टर में 49% हुआ करती थी, इन्होंने उसको बढ़ा के कर दिया है चौहत्तर परसेंट। मतलब कि एक तरह से प्राइवेट के हाथों में चीज़ें, बस बाकी आप समझो क्या मैं बोलना चाह रहा हूं। खैर दूसरी चीज इन्होंने बोला है कि एलआईसी का भी आईपीओ लेकर आने वाले हैं। ये अच्छी खबर हो सकती है क्योंकि एलआईसी का अगर आईपीओ आता है तो शेयर मार्केट में काफ़ी सारा प्रॉमिसिंग चीज़ें होंगी। खैर और इन्होंने क्या किया, इसके अलावा इन्होंने पहली बार डिजिटल सेंसस लाने की बात की है, जिसके लिए इन्होंने सैंतीस सौ अड़सठ करोड़ रुपए आवंटित किए। ये चीज इंडिया की हिस्ट्री में पहली बार इस बजट में सबसे अनोखी चीज है कि डिजिटल सेंसस लाने की बात करिए इक्कीस बाईस फाइनेंशियल ईयर के लिए। डिजिटल इंडिया बन रहा है तो उसके ऊपर ये चीज लेकर आए हैं। इसके बाद बात आती है हमारे किसान भाई, जो लोग इतने टाइम से बेचारे एगिटेशन कर रहे हैं, कितना सारा आप लोगों ने देखा 26 जनवरी को क्या-क्या हुआ, जो राकेश टिकैत जी हैं उनके ऊपर केस लगे, फिर वो हटे, सरकार का अलग कहना, बेचारे हमारे दिल्ली के पुलिस वाले जो भाई हैं हमारे, उनके ऊपर किस तरह से किसानों और उन लोग के बीच में हाथापाई हुई, वो सब अलग विषय है।
यहाँ पे हम किसी का साइड नहीं ले रहे, हम एक बात बता रहे हैं कि जो जो हुआ, अब उनके लिए क्या आया इस बजट में। सरकार ने पूरी कोशिश की है कि किसानों को ये लगे कि ये सरकार उनके साथ खड़ी है। क्या किया उन्होंने? उन्होंने बोला कि जो पैडी है और जो आपका वीट है, इसके ऊपर हम एमएसपी बढ़ाएंगे। एक तरह से जो एमएसपी का मुद्दा सबसे बड़ा लेके चल रहा था, इन्होंने सरकार ने यह कह के ये बता दिया कि एमएसपी है, एमएसपी नहीं हटने वाली। इसके बाद इन्होंने कहा कि 1000 मंडी बढ़ाने की बात कर रहे हैं, ये हुआ। और क्या किया, जो हमारे चाय बागान हैं जैसे कि आसाम में, नॉर्थ ईस्ट में, उनके लिए इन्होंने 1000 करोड़ रुपए अलग से आवंटित किए हैं। जो चाय बागान में खेती करते हैं उनके लिए अलग से ये चीज़ लाए। तो इस तरह से बहुत सारी चीज़ें लाए हैं इस बजट में। मैंने आपको जैसे पहले बताया था कि ये जो मेरा वीडियो था, ये वीडियो डिटेल एनालिसिस नहीं है, ये वीडियो था एक आम जनता के लिए, मेरे जैसे कई सारे भाई बहन हैं जिनको समझ में आना चाहिए कि बजट में हुआ क्या है मेन मेन, ये मैंने वो बातें इनको बताई। बीएसई जो होता है और आपका जो एनएसई होता है उसमें अच्छी खासी उछाल पाई गई है। बीएसई में तो कहा जा रहा है 2000 पॉइंट्स की उछाल आई है और एनएसई में भी 700 के पॉइंट के अप्रॉक्स उछाल आई है। जो हमारा निफ्टी बैंक है उसमें सारे बैंक्स के शेयर अगर आज की आप लोगों ने देखी होगी स्टॉक एक्सचेंज, तो सारे उठे हुए हैं। तो एक तरह से ये प्रॉमिसिंग लग रहा है। आप लोग न्यूज़ चैनल देखोगे उसमें बहुत सारे लोग, देखिए मैं ये कह सकता हूं कि ये यूट्यूब एक ओपन सोर्स है, बाकी सब जितने भी होते हैं कहीं ना कहीं कोई ना कोई किसी ना किसी तरह से बाइस्ड होता है। हमारी पूरी ये कोशिश रहती है कि हम वो चीज़ बताएं जो हर पहलू के लोगों को अच्छी लगे। अब ये आप हमारे दोस्त लोग हैं, आप हमें बताएंगे कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। उम्मीद करता हूं मुझे अच्छा लगा होगा। अगर कोई भी सजेशन होगा, जेन्युइन सजेशन, मैं उस चीज़ को लेने को तैयार हूं। आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए। इस वीडियो में अगर कोई भी ऊपर नीचे बात हुई हो तो प्लीज़ मैं उसके लिए क्षमा मांगता हूं आपसे, और आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता भी सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा जो हम लोग एक अलग वीडियो लाएंगे जिसमें डिटेल एनालिसिस होंगी बजट के ऊपर, उसमें हम आपको वो चीज़ें दूर करेंगे। ये वीडियो जल्दी लाना इसलिए ज़रूरी था क्योंकि आज का ही ये मेन टॉपिक था। हम कोशिश करेंगे एक डिटेल वीडियो इसका बना के लाएं। ये आप लोग के प्यार के ऊपर डिपेंड करता है, आप लोग कितना बोलते हैं हमसे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अपना ख्याल रखिएगा, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, ठीक है। और अगर पसंद आए वीडियो तो लाइक कमेंट जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। चलिए, जय जवान जय किसान।